मारुति wagon r की तरफ जा सकते हैं। और इस रेंज में अगर आदमी गाड़ी ढूंढ रहा हो और wagon r की तरफ ना देखे, ऐसा होना भी मेरे हिसाब से पॉसिबल नहीं है। लेकिन अगर आप सेफ्टी कंसर्न हैं, जो बिल्ड क्वालिटी है गाड़ी की वो आपको भाई हैवी चाहिए, तो फिर टाटा टियागो या टाटा पंच की तरफ आप जा सकते हैं। लेकिन अगर रिक्वायरमेंट है आपकी माइलेज और भाई रीसेल सर्विस, तो भाई मारुति की गाड़ियों की तरफ भी आप आंख बंद करके जा सकते हैं। और wagon r भी अपने आप में ज़बरदस्त गाड़ी है। मारुति की तरफ से आने वाली ये बॉक्सी गाड़ी भाई ज़बरदस्त तरीके से इंडियन मार्केट में बिकती है। और भाई इस गाड़ी ने कई महीने लगातार top ten best selling cars की लिस्ट में एक नंबर की पोजीशन पे कब्जा किए रखा था। तो इस गाड़ी में ऐसा कुछ तो है जो ये गाड़ी इतना बिकती है। मारुति wagon r दो हज़ार तेईस का we x I variant आप लोगों के सामने है। इस गाड़ी में अगर फीचर्स की बात करें तो हेलोजन हेडलाइट आपको मिल सकती है, नीचे टर्न इंडिकेटर दिया गया है और स्टाइलिश हेडलैम्प भाई इस गाड़ी का लगता है। फोग लैंप्स गाड़ी में नहीं मिलते हैं। क्रोम फिनिश के साथ में ग्रिल दी गई है और फ्रंट लुक देखने में काफ़ी अच्छी लगती है। लेकिन भाई लुक्स के मामले में पसंद अपनी अपनी है। साइड में अगर चलें तो चौदह इंची टायर्स आपको मिल रहे हैं, तेरह इंची टायर्स बेस मॉडल में है, तो इसीलिए लोग भाई we x आई की तरफ कई बार चले जाते हैं क्योंकि चौदह इंची टायर आपको मिल रहे हैं। एक सौ पैंसठ एम एम की ग्राउंड क्लियरेंस दी गई है, A B S, E B D और ब्रेक असिस्ट के साथ में रियर में ड्रम और फ्रंट में डिस्क ब्रेक्स मिलते हैं। साइड मोल्डिंग एज एसेसरीज लगाई गई है। टर्न इंडिकेटर्स फेंडर पे, बॉडी कलर में ही ओ आर वी एम्स मिलते हैं। और भाई जो डोर वाइजर हैं वो भी गाड़ी में एज एसेसरीज एड ऑन कराए गए हैं। बॉडी कलर में ही डोर हैंडल्स दिए गए हैं और नॉर्मल एंटीना छत पे भाई आप देख सकते हैं। और भाई मारुति wagon r दूसरी गाड़ियों के नाक में दम करने वाली गाड़ी है, क्योंकि आज तक किसी कंपनी के पास इस गाड़ी का कोई तोड़ नहीं है। सी एन जी के साथ में भी यार जबरदस्त स्पेस आपको बूट में मिल जाता है, यानी कि पेट्रोल में ले सी एन जी में ले, बढ़िया स्पेस आपको wagon r में मिल रहा है। साइड और रियर का जो लुक है वो यहां से आप देख सकते हैं। बड़े बड़े टेल लैंप्स आपको मिल रहे हैं और कई लोग भाई स्कॉर्पियो से तुलना कर देते हैं इसके टेल लैंप्स की, लेकिन स्कॉर्पियो स्कॉर्पियो है और wagon r भाई wagon r है। wagon r की बैजिंग के साथ में क्रोम फिनिश की जो नंबर प्लेट एप्लीक है वो और भी बढ़िया लुक भाई गाड़ी को देती है। दो पार्किंग सेंसर्स, रिफ्लेक्टर्स और स्किड प्लेट का जो डिजाइन है वो बम्पर पे दिया गया है, जिससे रियर लुक और भी ज्यादा देखने में बढ़िया लगती है। हाई माउंट स्टॉप लैंप मिल जाता है। रियर स्पॉइलर जो है वो भाई एज एसेसरीज इस गाड़ी में एड ऑन कराया गया है। चाबी की बात करें तो लॉक और अनलॉक बटन के साथ में दो रिमोट कंट्रोल चाबियां आपको मिलती है। इंटीरियर की बात करें तो ब्लैक फिनिश के साथ में दरवाजे का इंटीरियर आपको मिलता है। बोतल होल्डर और स्पीकर दरवाजे पे मिल जाते हैं। सिल्वर फिनिश में door handle, smart lock system और भाई चारों पावर विंडोज गाड़ी में दी गई है। Driver window one touch down के साथ में मिलती है, लेकिन वन टच अप के साथ में नहीं मिलती है। लॉक अनलॉक के जो बटन हैं वो मिल रहे हैं। पावर एडजस्टेबल ओ आर वी एम्स मिल जाते हैं, लेकिन ओ आर वी एम्स को फोल्ड बाहर से ही करना पड़ेगा।
ड्राइवर सीट की हाइट एडजस्ट करने का ऑप्शन नहीं मिलता है। बैकरेस्ट एडजस्ट कर सकते हैं, सीट आगे पीछे कर सकते हैं। फैब्रिक में ही जो डुअल टोन सीट्स हैं वो इस गाड़ी में मिलती हैं और बड़ी बड़ी जो सीटें हैं वो मिलती हैं फिक्स हेडरेस्ट के साथ में, यानी कि बैठने में भाई पूरा आराम गाड़ी में आपको मिल सकता है। ड्यूअल टोन के साथ में जो डैशबोर्ड है वो दिया गया है, देखने में बढ़िया लुक आती है गाड़ी की। ड्राइवर के राइट साइड में लाइट के कंट्रोल्स और आइडल स्टार्ट स्टॉप का बटन मिलता है। ओपनेबल क्लोजेबल ए सी वेंट्स दिए गए हैं और ये है गाड़ी का एम I D metre, बिल्कुल सिंपल प्लेन लुक के साथ में जो एम I D metre है वो मिलता है। Semi digital M I D meter है। स्पीडोमीटर केवल आप देख सकते हैं एनालॉग, और जो बाकी की इंफॉर्मेशन है वो डिजिटली आप देख सकते हैं। आर पी एम आप इस गाड़ी में भाई नहीं देख सकते हैं। एक नॉब दी गई है जिससे कि एम I D की जो डिटेल है वो आप चेक कर सकते हैं। इस वेरिएंट में instantaneous mileage, average fuel consumption और डिस्टेंस टू एम्प्टी जैसे जो फीचर्स हैं वो आपको मिल जाते हैं। वो आप स्टेयरिंग पे आए तो कोई भी कंट्रोल स्टेयरिंग पे नहीं दिया गया है, लेकिन सिल्वर फिनिश का यूज जरूर मिल जाता है। राउंड शेप में ही स्टेयरिंग दिया गया है और ड्यूअल एयरबैग्स के साथ में गाड़ी आती है। स्टेयरिंग की लुक आप यहां से देख सकते हैं। स्टेयरिंग को केवल टिल्ट एडजस्ट कर सकते हैं, टेलीस्कोपिक एडजस्टमेंट नहीं कर सकते हैं। सेंटर कंसोल पे आए तो टू डीन का ऑडियो सिस्टम गाड़ी में दिया गया है और लुक आप यहां से भाई देख सकते हैं। राउंड शेप में जो वॉल्यूम वगैरह के एडजस्टमेंट के कंट्रोल हैं वो आपको मिल रहे हैं। बाकी कंट्रोल्स भी यहाँ बीच में दिए गए हैं। यू एस बी और ऑक्स का जो पॉइंट है वो यहीं स्टीरियो के अंदर ही आपको मिल जाता है। दो स्पीकर के साथ में सिस्टम आपको मिलता है। यू एस बी, ऑक्स और ब्लूटूथ से आप इस सिस्टम को कनेक्ट कर सकते हैं। मैनुअल ए सी और हीटर गाड़ी में आपको मिल जाते हैं। बारह वोल्ट का एसेसरी आउटलेट दिया गया है, छोटा मोटा सामान रख सकते हैं। फाइव स्पीड मैनुअल ट्रांसमिशन के साथ में गाड़ी आती है। गियर नॉब की लुक भी भाई बढ़िया गाड़ी में लगती है। एक कप होल्डर आपको यहाँ नीचे मिल जाता है। नॉर्मल ग्लोबॉक्स मिलता है जिसमें कि आप अपने डॉक्यूमेंट वगैरह आसानी से रख सकते हैं। Manually adjustable day night I R V मिलता है we x I variant में। कैबिन में जो फ्रंट लाइट है वो भी आपको मिल जाती है और वैनिटी मिरर केवल को ड्राइवर वाले सनवाइजर पे ही आपको मिलता है, ड्राइवर वाले सनवाइजर पे नहीं मिलता है। फिक्स ग्रैब हैंडल सी इस वेरिएंट में आपको मिलते हैं और पीछे कैबिन में कोई भी दूसरी जो लाइट है वो इस गाड़ी में नहीं दी गई है। ये था गाड़ी का फ्रंट कैबिन। अब चलते हैं रियर में, तो रियर दरवाजे पे भी ब्लैक कलर का जो इंटीरियर है वो आपको मिल रहा है। सिल्वर फिनिश में डोर हैंडल, पावर विंडो का कंट्रोल, बोतल होल्डर और स्पीकर लगाने की जो जगह है वो भाई गाड़ी में दी गई है। ये है मारुति wagon r की स्पेसियस रियर सीटिंग, यानी कि ऊंची ऊंची सीटें हैं और इन पे बैठ के भाई पूरा जो स्पेस है वो आप गाड़ी में फील कर सकते हैं, क्योंकि पूरा लेग रूम, पूरा थाई सपोर्ट आपको जबरदस्त मिलता है। फिक्स हेडरेस्ट मिलते हैं, रियर पार्सल ट्रे भी दी गई है, सिक्सटी फोर्टी स्प्लिट सीट मिल जाती है, यानी कि इसको फोल्ड करके आप बूट का जो एक्सेस है वो कर सकते हैं। सेंटर आर्मरेस्ट या जो कप होल्डर हैं वो गाड़ी में आपको नहीं मिलते हैं। स्पेस की बात करें तो पूरा स्पेस मिलता है, कोई इश्यू नहीं है स्पेस के मामले में। मारुति wagon r में लेग रूम या थाई सपोर्ट दोनों बढ़िया मिलते हैं और ऊंची सीट होने की वजह से तीन लोग ज़्यादा आराम से गाड़ी में बैठ सकते हैं, लेकिन ज़्यादा हेल्दी हैं तो दो लोग और एक बच्चा आराम से पीछे बैठ सकता है। रियर सीट पे बैठने के बाद डैशबोर्ड की जो लुक है we x I variant की वो आप यहाँ से भाई देख सकते हैं। बूट की अगर बात करें तो पावर बूट दिया गया गाड़ी में, जो लीवर है वो आपको पीछे यहाँ पे मिल जाता है। तीन सौ इकतालीस लीटर का बड़ा सा बूट स्पेस दिया गया है जिसमें कि पूरा सामान आप रख सकते हैं और अगर इसमें सी एन जी सिलेंडर भी हो तो भी काफ़ी ज़्यादा जो स्पेस है वो आपको मिल जाता है। बाकी सी एन जी हैचबैक गाड़ियों से बूट फ्लोर के नीचे आपको मिलता है चौदह इंच का स्पेयर व्हील जो कि ब्लैक कलर का स्टील रिम है और बाकी के टायर्स के जैसा ही आपको मिलता है। फ्रंट से लेकर रियर तक की जो इनसाइड लुक है गाड़ी की वो यहां से आप भाई देख सकते हैं। इंजन की बात करें तो मारुति wagon r के we x I variant में नौ सौ अट्ठानवे सी सी, पैंसठ बी एच पी, नवासी एन एम टॉर्क और चौबीस पॉइंट पैंतीस किलोमीटर पर लीटर के माइलेज के साथ में three cylinder K ten C one litre petrol engine मिलता है, जिसकी की जो परफॉर्मेंस है वो ज़बरदस्त है, माइलेज पूरी मिलती है और गाड़ी को पावर भी अच्छी खासी भाई दे देता है। wagon r में कोई ऐसा बॉडी रोल भी नहीं है कि आप अगर सत्तर अस्सी की स्पीड पे हल्का फुल्का कट लेंगे तो भाई बॉडी रोल की दिक्कत आएगी, लेकिन हाँ बहुत ज़्यादा स्पीड पे अगर आप गाड़ी को कट मारेंगे तो उसमें wagon r ही क्या भाई कोई सी भी गाड़ी हो दिक्कत तो आनी ही आनी है। प्राइसिंग की बात करें तो जो नए प्राइस हैं मारुति wagon r we x आई के, क्योंकि जनवरी में जो प्राइसेज हैं वो भाई बढ़ चुके हैं गाड़ी के, तो अब आज की डेट में जो wagon r we x आई का एक्स शोरूम प्राइस है वो है पाँच लाख अट्ठानवे हज़ार और ये गाड़ी ऑन रोड आपको पड़ती है लगभग छः लाख सत्तर हज़ार रुपये की, लेकिन पंद्रह हज़ार का जो कैश डिस्काउंट है वो भी आपको wagon r पे मिल सकता है मैनुअल ट्रांसमिशन पे। तो ये गाड़ी आपको छः लाख पचपन हज़ार या साढ़े छः लाख में भाई ऑन रोड मिल सकती है। और मैं हमें